एक बच्चे का ऑक्यूपेशन होता है play एंड लर्न। बच्चा खेलता है, खेल के नई नई चीज़ों को ट्राई करता है, उनसे सीखता जाता है और आगे बढ़ता जाता है। Stages of play development जो बच्चों को हेल्प करती है उनकी ग्रोथ में, उनको स्किल्स डेवलप करने में जो आगे चल के हेल्प एक बच्चे की डेवलपमेंट में इतना इम्पॉर्टेंट है कि यूएन कन्वेंशन ने राइट्स ऑफ चिल्ड्रन में उसको आर्टिकल 31 में ये लिखा है। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Kamal Aggarwal आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल पे। आज हम बात करेंगे play की इम्पोर्टेंस क्या होती है बच्चों की डेवलपमेंट में। कोई भी एक्टिविटी जिसे करने से हमारा बच्चा खुश होता है और उसे बार-बार करना चाहता है, अपने आप को उसमें एंगेज करता है, उसे हम play बोलते हैं। खेल सिर्फ उसको खुशी नहीं देता है, play के थ्रू वो लाइफ में आगे उसको कैसे परफॉर्म करना है, वो इम्पोर्टेंट लाइफ स्किल्स जिनके थ्रू वो आगे समाज के अंदर बढ़ेगा और समाज का एक हिस्सा बना रहेगा, वो उसकी डेवलपमेंट में play उसकी हेल्प करता है। play एक बच्चे की डेवलपमेंट में इतना इम्पॉर्टेंट है कि यूएन कन्वेंशन ने राइट्स ऑफ चिल्ड्रन में उसको आर्टिकल 31 में ये लिखा है कि every child has the right to engage in play and recreational activities. तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे play की इंपॉर्टेंस के बारे में और stages of play development क्या रहती हैं, कैसे बच्चा चीज़ों को करते करते खेल के थ्रू अपने जीवन में आगे प्रोग्रेस करता जाता है। अब बात करते हैं IMPORTANCE OF PLAY. Play इतना ज़रूरी क्यों है? We are biologically wired to play. Man is a social animal. वो समाज में लोगों के बीच में रहने के लिए बना है, अकेला नहीं रह सकता और लोगों के साथ में इन्वॉल्व होने के लिए एक बच्चे के पास ज़रिया रहता है play का। तो play के थ्रू ही वो समाज के अंदर इन्वॉल्वमेंट होती है। It gives children the opportunity to practice skills they will need in future. खेल के थ्रू बच्चे वो स्किल्स सीखते हैं जिनको वो आगे भविष्य में उनकी ज़रूरत पड़ेगी। जैसे कि जब बच्चे प्रिटेंड play में डॉक्टर पेशेंट बनते हैं या चोर पुलिस का गेम खेलते हैं, हाइड एंड सीक खेलते हैं, तो ये गेम्स उनको उन एक्टिविटीज़ के अंदर या उन सिचुएशंस के अंदर डालती हैं जो हो सकता है इन फ्यूचर उनके साथ में हो। हो सकता है कोई हमारा बच्चा बड़ा होकर डॉक्टर बने, कोई पुलिसमैन बने। तो ये चीज़ें हमारे जो गेम्स छोटे रहते हैं वो उनको हेल्प करता है फ्यूचर में कि उन स्किल्स को प्रैक्टिस करने में जो उनके भविष्य में उनके काम आएंगी। It encourages decision making skills.
खेल के थ्रू बच्चा डिसीजन लेना और उस डिसीजन को आगे प्रेजेंट करना और उस डिसीजन के सही या गलत होना, इन सब चीज़ों को बच्चा समझता है खेल के थ्रू। ये उसे आगे जीवन में भी काफ़ी हेल्प करेंगी। It teaches children how to work together. एक ग्रुप के अंदर जैसे फुटबॉल जैसी गेम हो या क्रिकेट है, उस गेम के अंदर अलग अलग रूल्स हैं, बच्चे की परफॉर्मेंस दोनों गेम्स के अंदर डिफरेंट रहेगी, बट हमें ये सिखाने में हेल्प मिलती है खेल के थ्रू कि कब हमें एक दूसरे के साथ खेलना है और कब हमें एक दूसरे से अलग होकर चीज़ों को करना है। तो it teaches children how to work together. It also teaches children how to resolve conflicts and advocate. बच्चे जब खेलते हैं तो कभी कॉन्फ्लिक्ट भी होता है, कोई चीज़ एक बच्चे को पसंद आती है तो वो दूसरा उसके अगेंस्ट होता है, कभी हम जीतते हैं हारते हैं। इस तरह की सिचुएशंस के अंदर बच्चा कैसे अपने आप को मैनेज करे वो सीखता है। झगड़े अगर होते हैं उसको कैसे मैनेज करना है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को कैसे मैनेज करना है, वो स्टार्ट हो जाता है प्ले के थ्रू। कभी-कभी एडवोकेसी यानी कि किसी बात को समझाना, अपनी बात को रखना या दूसरे बच्चों को अपनी बात समझाना, ये भी बच्चा खेल के थ्रू सीखता है। It allows children to discuss what they enjoy. बच्चों को हेल्प मिलती है उन चीज़ों के बारे में जानने में कि उसे क्या पसंद है। जैसे हो सकता है कुछ बच्चों को प्ले में फिज़िकल गेम्स ज़्यादा पसंद हैं, जैसे कि भागना अगर फुटबॉल जैसी गेम है। उसके अलावा कुछ गेम्स ऐसी हो सकती हैं जहाँ पर बच्चा बैठ के खेलता है, जैसे कि चेस है या कैरम है। तो बच्चा खेलने से ये समझता है कि कौन से एरियाज़ हैं या कौन से गेम्स हैं जो उसको ज़्यादा अच्छे से हेल्प करते हैं। अब हम बात करेंगे stages of play development. Mildred Parten Newhall ने बच्चों में six stages of play development बताई हैं, जो उनके अकॉर्डिंग हमारे बच्चे हर एक स्टेज के थ्रू पास करते हैं जैसे जैसे वो बड़े होते जाते हैं। ये छह स्टेजेस हैं: Unoccupied play, solitary play, onlooker play, parallel play, associate play and cooperative और social play. अब इन स्टेजेस को एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं Unoccupied Play. Unoccupied Play जो रहता है वो पैदा होने से तीन महीने तक के बच्चों में देखा जाता है। इसमें बिना किसी पर्पस के बेबी अपनी आर्म्स एंड लेग्स को मूव कर रहा है, चीज़ों को उठाता है, पटकता है, देखने की कोशिश करता है, उसकी तरफ उसका ध्यान जा रहा है, चीज़ों को उठा के अपने मुंह में भी डाल सकता है। तो इन चीज़ों के थ्रू बच्चा अपने समाज को, अपने वर्ल्ड को ऑब्जर्व कर रहा है और उस ऑब्जर्वेशन से कुछ इनपुट लेता है। नेक्स्ट होता है हमारा solitary play या अकेले खेलना।
ये दो साल तक के बच्चों में देखा जाता है। इसमें बच्चा अकेले खेलता है और दूसरे क्या कर रहे हैं उसमें वो अनइंटरेस्टेड सा रहता है। मतलब कि अगर उसके पास कोई खिलौना है तो उस खिलौने को लेकर वो खेलेगा, फिर उसे फ़र्क नहीं पड़ेगा कि उस रूम में कोई आ रहा है या वहाँ से कोई चला गया है। और दूसरे बच्चे भी अगर वहाँ बैठे हों तो वो उनकी तरफ बिल्कुल भी इंटरेस्ट शो नहीं करेगा। ऐसा हमारे दो साल तक के बच्चे करते हैं। ये स्टेज भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बच्चों को खुद से एंगेज करने में हेल्प करती है। कैसे अपने आप को बच्चा खुश रख सकता है वो solitary play के थ्रू सीखता है। नेक्स्ट होता है हमारा Onlooker Play. ये कॉमनली टू इयर्स तक के बच्चों में देखी गई है और कभी-कभी उसके पहले या बाद भी ऑब्जर्व करी जाती है। ऑन लुकर या स्पेक्टेटर। स्पेक्टेटर का मतलब है जब बच्चा दूसरे बच्चों को खेलते हुए देखता है और उनके खेल को देखकर सीखता है और कम्युनिकेट करने से पहले चीज़ों को ऑब्जर्व ज़्यादा करता है। यानी कि हो सकता है जब दो बच्चे खेल रहे हैं तो तीसरा बच्चा उनको देखकर उनके खिलौने की तरफ आकर्षित हो सकता है या जिस तरह से वो खेल रहे हैं उसको ऑब्जर्व करे। नेक्स्ट आता है हमारा parallel play. Parallel play जो है वो दो से तीन साल तक के बच्चों में देखा जाता है। इसका मतलब है कि एक जगह पर दो बच्चे अलग-अलग चीज़ों के साथ में खेल रहे हैं, भले वो एक दूसरे के पास बैठे हैं लेकिन एक दूसरे के साथ में उनकी बातचीत नहीं हो रही है। हो सकता है थोड़ी बहुत शेयरिंग हो जाए या वो एक दूसरे को कॉपी करें और एक तरह के खिलौनों से ही खेलें। जैसे कि अगर टॉय कार्स हैं तो हर बच्चा अपनी अपनी टॉय कार को लेकर उसको चलाने की कोशिश करेगा, फिर देखेगा कि अगर कोई दूसरा व्हील्स घुमा रहा है या उल्टी कार को स्पिन कर रहा है तो वैसा भी उसको देखकर बच्चा कॉपी कर सकता है, लेकिन एक दूसरे से लेने की कोशिश या एक दूसरे से बात करने की कोशिश अभी बच्चा कम करता है। सोशल स्किल्स यहाँ पर बच्चा सीखना शुरू करता है थ्रू ऑब्जर्वेशन। नेक्स्ट हमारा होता है associate play, जो तीन साल से बड़े बच्चों में देखा जाता है। यहाँ पर अब बच्चे दूसरों के साथ में खेलने में इंटरेस्ट शो करना शुरू कर देते हैं। जो कल तक बच्चा स्पेक्टेटर था, आज वो ट्राई करेगा कि वो भी आगे जाए और उसी टॉय के साथ में दूसरे बच्चे के साथ में खेलना शुरू करे। They may talk and engage with one another. एक दूसरे से बात करना स्टार्ट कर सकते हैं, खेलना स्टार्ट कर सकते हैं, शेयरिंग शुरू हो जाती है। They may share toys. Games के अभी रूल्स नहीं होते हैं, रूल्स को फॉलो नहीं कर पा रहे हैं और थोड़ा प्रॉब्लम सॉल्विंग और कोऑपरेशन यहाँ से डेवलप होना शुरू हो जाती है। लास्ट हमारा रहता है कोऑपरेटिव या social play, जो चार से छः साल तक के बच्चों में देखा जाता है। Children now are interested in both people as well as the activity. बच्चों का इंटरेस्ट अब जो खेल रहे हैं उसमें भी होता है, जो लोग खेल रहे हैं उनमें भी होता है।
Groups are more formalised with a leader. अब बच्चे ग्रुप्स में खेलना शुरू करते हैं और उस ग्रुप को लीड करना भी स्टार्ट कर सकते हैं। They may be assigned different roles. बच्चे रूल्स को फॉलो करना शुरू करेंगे, अलग-अलग रोल प्ले स्टार्ट हो जाता है। This play is organised around specific tasks and to accomplish goals developed by the group. अब ग्रुप जो हो रहा है वो टास्क डिसाइड करता है और गोल ओरिएंटेड प्ले है। जैसे कि हो सकता है आप बच्चे हमारे फुटबॉल जैसी गेम खेलना शुरू करें या क्रिकेट जैसी गेम को खेलना शुरू करते हैं जिसमें रूल्स भी फॉलो करने हैं और एक टास्क रहता है, बॉलिंग कर रहे हैं तो सामने वाले को आउट करना है, बैटिंग कर रहे हैं तो रन स्कोर करने हैं, फील्डिंग करनी है तो बॉल को पकड़ के वापस फेंकना है। इन टास्क को बच्चा करना रूल्स के साथ में अब शुरू कर देता है। This kind of play brings together skills from all other stages. Cooperative या social play में पिछली STAGES की स्किल्स भी यूज़ होती हैं और बच्चा उनको एक्टिविटीज़ के फॉर्म में यूज़ करता है। This is necessary for social and group interaction. Cooperative social play में ग्रुप इंटरैक्शन स्टार्ट होती है, बच्चा और दूसरे बच्चों के साथ में इन्वॉल्व होना शुरू करता है, धीरे-धीरे वो और समाज के साथ में जुड़ना स्टार्ट करता है थ्रू cooperative play. 6 इयर्स के बाद अब प्ले मेल और फीमेल ग्रुप्स में डिवाइड हो जाता है, यानी कि बॉयज़ एंड गर्ल्स अब सेपरेटली खेलना शुरू करते हैं। बॉयज़ की गेम फिजिकली रनिंग, भागना दौड़ना और फुटबॉल ऐसी गेम्स हो जाती हैं और गर्ल्स की क्रिएटिव टाइप की गेम्स रहती हैं जिसके अंदर वो किचन की गेम्स करेंगे या डॉक्टर पेशेंट गेम खेलती हैं। तो दोस्तों, आज हमने बात करी प्ले की इम्पोर्टेंस और stages of play development जो बच्चों को हेल्प करती हैं उनकी ग्रोथ में, उनको स्किल्स डेवलप करने में जो आगे चल के हेल्प करेंगी समाज के अंदर परफॉर्म करने में। आशा करते हैं आपको आज का हमारा वीडियो पसंद आया होगा और आप इसको लाइक ज़रूर करेंगे। चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन उनके भी काम आ सके। आज के वीडियो में इतना ही। अगली बार फिर किसी और जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।